नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
शुक्रवार 28 जुलाई 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास मुहर्रम 9, अयन दक्षिणायन, ऋतु वर्षा, मास श्रावण अधिक, पक्ष शुक्ल।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि दशमी पूर्णा संज्ञक तिथि दोपहर बाद दो बावन तक, तदंतर एकादशी नंदा संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। यदि समय और नक्षत्र आदि शुभ ग्रहाम हो तो दशमी व एकादशी तिथियों में समस्त शुभ व मांगलिक कार्य, पौष्टिक प्रतिष्ठा, विवाह आदि मांगलिक कार्य, वास्तु, यात्रा, प्रवेश और देव कार्य आदि शुभ होते हैं, पर अभी समय शुद्ध नहीं है।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र अनुराधा मृदु व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि बारह पचपन तक, तदुपरांत ज्येष्ठा तीक्ष्ण व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। अनुराधा नक्षत्र में सभी शुभ व मांगलिक कार्य, व्यापार, व्यवसाय और घरेलू कार्य शुभ होते हैं। ज्येष्ठा गंडांत मूल संज्ञक नक्षत्र भी है, यथाविधि शांति करानी चाहिए।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की। साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग शुक्ल नामक नैसर्गिक शुभ योग दोपहर ग्यारह छप्पन तक, तदुपरांत ब्रह्मा नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग तथा रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग रात्रि बारह पचपन तक है। करण गर नामकरण दोपहर बाद दो बावन तक, तदंतर रात्रि एक उनसठ तक वणिज नामकरण है। इसके बाद भद्रा रहेगी। भद्रा में शुभ कार्यादि वर्जित कहे गए हैं।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज वन महोत्सव दिवस, कत्ल की रात मुस्लिम तथा गंडमूल प्रारंभ रात्रि बारह पचपन से।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा वृश्चिक राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। दिशाशूल शुक्रवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज उत्तर दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज अनुराधा नक्षत्र में विपणी, व्यापार आरंभ, नामकरण, प्रसूति स्नान व शल्य चिकित्सा आदि के यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से पूर्वाह्न दस तिरपन तक क्रमशः चरलाभ व अमृत, दोपहर बारह तैंतीस से दोपहर बाद दो तेरह तक शुभ तथा शाम पाँच चौंतीस से सूर्यास्त तक चर के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर बारह छह से दोपहर एक बजे तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम न, नी, नू, ने, नो आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि वृश्चिक है। वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल हैं। इनका जन्म ताम्रपात से है। समायतः ये जातक विद्या, कला, काम धंधे में निपुण, धनवान, मान सम्मान पाने वाले, पराक्रमी, सर्वप्रिय, मिलनसार और कष्ट सहिष्णु होते हैं। इनका भाग्योदय कुछ विलंब से लगभग 35 वर्ष की आयु के बाद ही होता है। वृश्चिक राशि वाले जातकों को सोचे समझे कार्यों में सफलता मिलेगी। काम धंधे के क्षेत्र कुछ परिवर्तन हो सकता है।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।